तुम क्या समझ रहे हो आज महर्रम जैसे ही आया हर जगे हैपी नियूएर मुबारक हो मुबारक हो किस बात की मुबारक बादी जिसने मुबारक बादी दी कभी पूछा उससे किस बात की मुबारक बादी नभी के घर लुट गया इसकी मुबारक बादी नभी के घर के बच्चों को मार दिया गया इसकी मुबारक बादी नभी की ओलादों के जनादों पे गोले दोड़ाए गए इसकी मुबारक बादी किस बात की मुबारक बादी कानू की कश्टी पार लगी आदम की तौबा कुबल हुई तुझे आदम याद रहा नू याद रहे तुझे हुसैन नहीं याद रहा तुझे नन्ना सा बच्चा अली अजगर नहीं याद रहा तुझे वो शेश 18 साल का शबीह मुस्तफा अली अक्बर नहीं याद रहा जिसके सीने पे बर्ची लगी कभी सोचा जिस घर से परदा कायम हुआ उस घर की ऑरतों पिराया गया फात्मा की बेटियों को हाथ पसे गरदन बान कर जनाब फात्मा की बेटी जैनब खुबरा हुसाइन की बहन नभी की नवसी अली की बेटी अपने बालों से चेहरा छुपा रही थी गली गली फिराया गया तुम्हें अब भी रहम नहीं आता अहले बैद पे कैसे मुसल्मान हो कि कलमा पढ़ते हो नभी का और नभी के घरवालों से जरा सभी महबत नहीं है जरा शी भी तुम्हें अगीरत नहीं है مسلمانوں قسم خدا کی اپنے نبی کے گھر والوں کے وفادار ہو جاؤ اپنے گناہوں پہ شرمندہ ہو جاؤ اپنے نبی سے معافی مانگو کہ جو عذیتیں تم نے دی ہے نبی کی آل کو جو ظلم بنی اسرائیل نے اپنے نبیوں پہ کیا ہے وہی ظلم مسلمانوں نے اس امت نے اپنے نبی کی اولادوں پہ کیا ہے کل اہلِ بیت کو قتل کیا آج اہلِ بیت کا ذکر روک رہے ہو اہلِ بیت کے ذکر کرنے والوں پہ फत्वा लगा रहे हो चाहते हो कहीं से जिकर अहल बैद बंद हो जाए मगर सुन लो इस उम्मत में हुसाइन का खून शामिल है अल्ला हुआ अक्बर वो हुसाइन के जिसके सर को काटा जा रहा था तो शिम्र से जब पूछा यजीद ने के शिम्र जब हुसाइन का सर काटा जा रहा था हुसाइन क्या कह रहे थे का हुसाइन कह रहे थे मेरे नाना की उम्मत को बख्ष दे ऐ खुदा मेरे नाना की उम्मत को इतना करीम घराना